Accounting no problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ R.D. टेली प्राइम की इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याए में हम आपको बताएंगे कि टेली प्राइम में लेजर क्या है और उसे कैसे देखते हैं लेजर की ये वीडियो दो पार्ट में हैं, पहले पार्ट में हम आपको लेजर के बारे में सामाने जानकारी देंगे और दूसरे पार्ट में लेजर को कॉन्फिगर करके बताएंगे साथ ही बताएंगे लेजर में रहते हुए ट्रांजेक्शन से संबंधित क्या काम किये जा सकते हैं यहां हम आपसे कहना चाहते हैं कि यदि आप सफल व्यवसाई या सफल अकाउंटेंट बनना चाहते हैं तो इन दोनों वीडियोस में दी गई जानकारी आपके लिए बहुत ही महत्वपून हैं आप इने ध्यान से देखें और प्रैक्टिस भी करें तो चलिए शुरू करते हैं आज का अध्याई जैसा कि हमने आपको मैनियोल अकाउंटिंग की प्रोसेस के बीच बताया था कि अकाउंट यानि खाता क्या होता है जब किसी व्यक्ति विशेश, वस्तू, सेवा या आयवे इत्यादिस संबंधित समस्त लेंदेन एक निश्यत स्थान पर तीथीवार और नियमा नुसार रखे जाते हैं तो उसे खाता यानि अकाउंट कहते हैं किसी भी खाते के दो पक्ष होते हैं डेविट साइड यानि नाम पक्ष और क्रेडिट साइड यानि जमा पक्ष debit side left की तरफ होता है और credit side right की तरफ होता है यहाँ पर हम आपको याद दिला दें कि tally में खाता यानि account को ही ledger कहते हैं अभी तक हम tally में company बनाना, ledgers बनाना, stock groups बनाना, stock items बनाना, vouchers में transactions record करना और अले कई महतून बातों के बारे में आपको जानकारी दे चुके हैं दौरान ही हमने आपको बताया था कि tally में हमें सिर्फ ledger बनाकर vouchers की सहायता से transactions record करना होते हैं इसके बाद manual accounting के बाकी सभी काम जैसे ledger posting, trial balance, trading and profit and loss account और balance sheet tally हमें खुद ही बनाकर दे देता है यानि यह सभी काम tally में automatically reflect हो जाते हैं अब सवाल यह है कि tally में हमने जिन transactions को vouchers में record किया है उनकी automatic posting तो ledgers में हो गई पर वो transactions संबंधित ledger में कैसे देखे जा सकते हैं तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे ledger को कैसे देखते हैं आगे बंडे से पहले हम आपको ये भी याद दिला दें कि इसके पहले वाली वीडियो में हमने रिपोर्ट के अंतरगत आने वाली बहुत ही महतुकून रिपोर्ट डे बुक के बारे में बताया था और ये भी बताया था कि इस रिपोर्ट पर तीन तरीकों से पहुँचा जा सकता है उसी तरह ledger को देखने के भी दो तरीके हैं पहला reports heading के अंतरगत डिस्प्ले more reports में जाएं यहां से accounts books पर जाएं यहां ledger दिखाई पढ़ रहा है चलिए वापस चलते हैं तो चलिए दूसा तरीका भी देख लेते हैं जो कि मुख्य रूप से तब काम आता है जब हम टैली में कहीं और काम कर रहे होते हैं और इसी बीच हमें कोई ledger देखना हो तो उसके लिए go to पर जाएं देखिए यहां common reports के अंतरगत यह ledger vouchers के नाम से दिखाई दे रहा है चलिए वापस gateway of tally पर चलते हैं अब पहले बताय हुए तरीके से एक बार वापस ledger पर चलते हैं और कोई ledger open करके देख लेते हैं अभी हम gateway of tally पर हैं डिस्प्ले more reports के लिए d press करेंगे अब account books के लिए a press करें अब यहां दिखाई पढ़ रहे लेजर के लिए l press करें list of ledgers आ रही है आप जिस ledger को देखना चाहते हैं name of ledger के नीचे वो नाम type करें यहां पर हम cache type कर रहे हैं यह देखे cache highlight हो रहा है अब enter press कर दें ऐसा करते ही left side में आपने जो ledger select किया था उसका नाम दिखाई पड़ेगा और right side में उसकी तारीख या period दिखाई पड़ेगा अब आप जिस अवधी के लिए यह ledger देखना चाहते हैं f2 press करके वो period type करें हम एक मही से 31 जुलाई तक का period ले रहे हैं यहाँ एक बात ध्यान रखें लेजर में period चेंज करने के लिए आप f2 या alter के साथ f2 दोनों short cuts में से किसी का भ्यूपयोग कर सकते हैं यहाँ पर कुछ बातों को ध्यान से समझें नीचे के और आप जो opening balance देख रहे हैं वो हमने जो period select किया है उसकी शुरुवात का है जैसे यहाँ यह एक मई का है current total में आप जो भी amount देख रहे हैं वो इस लेजर में selected period में जो भी amount debit और credit हुए हैं उनका total है और closing balance में आप जो amount देख रहे हैं वो आपने जो period select किया है उसके आखिर का होता है जैसे यहाँ पर यह 31 जुलाई का है यहाँ पर एक खास बात ध्यान रखें रिपोर्ट देखने के पहले हमेशा उपर period जरूर चेक कर लें कि हमने जो period लिया है रिपोर्ट उसी period की है या नहीं क्योंकि कई बार हमसे period change करने में गलती हो जाती है यहाँ पर हम आपको period बदलने के कुछ shortcut बता रहे हैं पर उसके पहले दो बातें समझना जरूरी हैं पहली हम shortcut की सहायता से जो भी तारीख लेंगे वो current financial year के लिए होगी जैसे अभी हम 2020-21 यानि 1 April 2020 से 31 March 2021 के बीच काम कर रहे हैं तो यहाँ जो भी तारीख आएगी वो इसी अवधी के बीच की होगी दूसरी बात चूंकि हम tally के educational version पर काम कर रहे हैं इसलिए हम यहाँ पर सीमित तारीखों का ही उप्योग कर सकते हैं और वो हैं 1, 2 और 31 मालिजे हम 2 April 2020 से 1 October 2020 तक का लेजर देखना चाहते हैं F2 प्रेस करके From में 2 April के लिए 2A टाइप करके एंटर प्रेस करेंगे और 2 में 1 October के लिए 1 O टाइप करके एंटर प्रेस करेंगे देखिए ऐसा करते ही 2 April 2020 से 1 October 2020 की रिपोर्ट आ गई है अमालिजे हम April से लेकर मार्च तक सभी माह की रिपोर्ट देखना चाहते हैं तो उसके लिए बगेर तारीक के सिर्फ माह टाइप करना होगा जैसे हम फ्रॉम में अप्रेल के लिए A और 2 में मार्च के लिए M टाइप कर रहे हैं देखिए ऐसा करते ही अप्रेल से मार्च तक यानि पूरे फनेंशल यर की रिपोर्ट आ गई है इसमें कन्फूजन हो सकता है कि यदि हम ऐसे महिनों के रिपोर्ट देखना चाहते हैं जिनका शुरुआती अक्षर एक जैसा है जैसे जन्वरी जून और जुलाई ये सब ही जे से शुरू होते हैं तो इनके लिए क्या टाइप करेंगे तो हम आपको बता देते हैं कि जंवरी के लिए जे जून के लिए जे यू एन और जुलाई के लिए जे यू टाइप करेंगे और इसे तरह मार्च के लिए M और मई के लिए M A Y टाइप करना होगा यदि आपके कंपनी पिछले कई वर्षों से बनी हुई है और आप किसी पिछले फनेंशल येर का लेजर देखना चाहते हैं तो आपको तारीख के साथ फनेंशल येर भी टाइप करना होगा जैसे कि हम फनेशल येर 2017-18 का लेजर देखना चाहते हैं तो F2 प्रेस करके 1 अप्रेल 2017 से 31 मार्च 2018 टाइप कर रहे हैं ये देखे हमारे टाइप किये गए पिरियर्ट के रिपोर्ट आ चुकी है अब चुकि इस अवधी में हमारी कंपनी थी ही नहीं इसलिए यहां रिपोर्ट में कुछ नहीं आ रहा है हम फिर से पिरियर्ट चेंज कर लेते हैं यहां पर हम आपको बता दें कि Manual Accounting के बीच हमने आपको जर्नल से Accounts में पोस्टिंग करना बताया था और पोस्टिंग के बाद Accounts किस तरह के दिखते हैं ये भी बताया था उसी का एक नमूना हम आपको यहां भी बता रहे हैं देखिए Manual Accounting में Account यानी Ledger इस तरह का दिखाई पड़ता है और Tally में Ledger इस तरह से दिखाई देता है दोनों ही Ledgers में उनसे संबंदित सभी Lendend यानी Transactions तिथी वार रखे गए हैं दोनों में दो पक्षें एक debit और एक credit दोनों ही Ledgers में आप देख सकते हैं कि उनने किस प्रकार के Lendend हुए हैं कुल कितना रुपिया आया है कितना गया है और आप उस अकाउंट में क्या balance है दोनों में सिर्फ थोड़ा ही फर्क है और वो है प्रेजंटेशन का इस वीडियो में आपने जाना कि Ledger क्या है और Tally में Ledger कैसे देखते हैं इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको Ledger को configure करना और Ledger में रहते हुए transaction से संबंदित क्या काम किये जा सकते हैं ये बताएंगे झाल